नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं meethe pude. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इनको आप कैसे बिल्कुल परफेक्ट एकदम स्पॉन्जी बना सकते हैं, उसके लिए आज मैं आपके साथ कुछ ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही मज़ेदार हमारे ये पूड़े बने हुए हैं। तो recipe शुरू करें उससे पहले अगर आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए। अगर आपको recipe ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए फिर शुरू कर लेते हैं ये पूड़े की recipe. meethe pude ट्रेडिशनली गेहूँ के आटे से ही बनाए जाते हैं और हम इन्हें गेहूँ के आटे से ही तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने ले ली है दो कटोरी गेहूँ का आटा और अब हम इसमें मीठा डालेंगे। मीठे में हम डाल रहे हैं आधी कटोरी ये वाइट जो रेगुलर चीनी होती है वो और आधी कटोरी जैगरी पाउडर, गुड़ का पाउडर। आप चाहें तो इसको पूरे गुड़ में या फिर पूरी चीनी में भी बना सकते हैं। अगर आपके पास गुड़ का पाउडर नहीं है तो आप गुड़ को छोटा छोटा तोड़ के भी डाल सकते हैं। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। गुड़ को अब हम गुड़ और चीनी को आटे के साथ अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। एक पिंच अगर आप इसमें चाहें तो नमक का भी डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और अब बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक अच्छा सा घोल बना के तैयार करेंगे। गुल, गुलगुले या पूड़े बनाने के लिए जो सबसे ख़ास ट्रिक होती है वो इसका घोल तैयार करना ही होता है। जितना बढ़िया आप इसके लिए घोल तैयार करेंगे उतने ही अच्छे आपके पूड़े बनेंगे। अब देख रहे हैं हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहे हैं ताकि हमारे आटे में बिल्कुल भी गुठलियाँ ना बने और एकदम स्मूथ बढ़िया सा बैटर बन के तैयार हो जाए। एक बात मैं आपको यहाँ पे और बताऊंगी, जब भी आपको meethe pude बनाने हों तो आप एक चीज़ का ख़ास ध्यान रखें, इस बैटर को बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल ना करें।
अगर हमारे पूड़े का घोल पतला हो गया तो पूड़े तेल में डालते ही एकदम फ्लैट हो जाएंगे, गोल शेप में बिल्कुल नहीं आएंगे और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा फिर हार्ड हो जाते हैं। तो आप ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखें।
आप चाहें तो इसको घोलने के लिए अपने हाथ का या फिर विस्कर का भी प्रयोग कर सकते हैं। और गुड़ की वजह से देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है बैटर का।
आटा, चीनी और गुड़ सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे से देखिए मिक्स हो गई। अब अपना हाथ हम यूज़ करेंगे और इसको एक बार अच्छे से फेंट लेंगे। इस बैटर को तैयार करने में हमें डेढ़ गिलास पानी लग गया है।
पानी इसमें थोड़ा सा कम ज़्यादा भी लग सकता है, लेकिन बैटर आपको बिल्कुल इसी तरह का तैयार करना है जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ।
और आप देख सकते हैं कि हमने किस तरह का बैटर बनाया है। बिल्कुल इसी तरह का आपको भी पूड़े के लिए बैटर बना के तैयार करना है। ये ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, ना बहुत ज़्यादा पतला है। और अब इसको हम कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे, जिससे कि हमारे एकदम जालीदार और सॉफ्ट पूड़े बनके तैयार हों।
आटे को रेस्ट पे रखने से ये बहुत ही बढ़िया सेट होके तैयार होता है।
बीस मिनट हो गए हैं और ये ऊपर देखिए हमने इस पर थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल दिया है, जिससे बहुत ही अच्छी इसमें टेस्ट और खुशबू भी आएगी। आप चाहें तो इसकी, इसमें थोड़ी सी सौंफ भी डाल सकते हैं या फिर बिना फ्लेवर के भी इसको बना सकते हैं। और पूड़े का ये घोल बहुत ही बढ़िया से सेट होके तैयार हो गया है। तो आइए फिर पूड़े बनाना शुरू कर लेते हैं। कढ़ाई में हमने तेल पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। जब भी आपको पूड़े बनाने हो, एक बात की आप ख़ास ख्याल रखें, तेल बहुत ज़्यादा गर्म बिल्कुल ना लें, नहीं तो ये फटाफट से तैर के ऊपर आ जाएँगे, बाहर से जल जाएँगे और अंदर से ये कच्चे रह सकते हैं। एक बार तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद आप इसको मीडियम पे करके पूड़े फ्राई कर सकते हैं। और इस तरह से अपने हाथ की सहायता से थोड़ा थोड़ा घोल एकदम गोलाई में डालते हुए आप पूड़े फ्राई कर लें। और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे देखिए पूड़े फूल रहे हैं। एकदम गुब्बारे की तरह देखिए कितने मोटे मोटे हो गए हैं ये। ना हमने इसमें मीठा सोडा डाला, ना कुछ और। इसके लिए जो सबसे मेन होती है वो होता है इसका घोल बनाना।
अगर आपने घोल सही तरीके से बनाया है तो आपके पूड़े अच्छे ही बनेंगे।
और मीडियम फ्लेम पे हम इसको थोड़ी देर फ्राई करेंगे। उसके बाद आप चाहें तो एक दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम बढ़ा भी सकते हैं। इस तरह से पूड़े अंदर तक अच्छे से सिक जाते हैं। साइज़ में भी देखिए डबल से ज़्यादा हो गए हैं ये।
थोड़ा सा और कलर चेंज होने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। एकदम परफेक्ट हमारे पूड़े फ्राई हो रहे हैं। साइज़ देखिए, कलर देखिए कितना इसका अच्छा आया हुआ है। पूड़े सेकते वक्त हमें जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। तेल को पहले अच्छे से आप गरम कर लें, उसके बाद जब आप पूड़े डालें तेल में तो इसकी फ्लेम को मीडियम पे कर दें। इससे आपके बहुत ही बढ़िया एकदम स्पॉन्जी फूले फूले पूड़े बनके तैयार होंगे। ये बैच हमारा फ्राई हो गया है, अब हम इनको निकाल लेंगे। देखिए लग रहे हैं ना बिल्कुल गुलाब जामुन की तरह से। जब आप ये पूड़े घर पे बनाएँगे ना तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे और सब लोग मिलके इनको फटाफट से ख़त्म कर देंगे। तो आप भी अपने बच्चों को इस तरह की जो पारंपरिक डिश होती हैं वो ज़रूर बना के खिलाएँ। बहुत आसान है इनको बनाना। बिल्कुल इसी तरीके से हमें अपने सारे पूड़े फ्राई कर लेने हैं। और ये पूड़े आप दो तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं। इनका कोई ख़राब होने का डर नहीं रहता। दो या तीन दिन ये बिल्कुल अच्छे रहते हैं। ये देखिए कितने मज़ेदार एकदम स्पॉन्जी फूले फूले हमारे पूड़े बने हुए हैं। मैं भी आपको एक पूड़ा तोड़ के भी दिखा देती हूँ। एकदम अंदर से जाली बनी हुई है इसके अंदर। सॉफ्ट देखिए कितना है ये। ये देखिए कितना मज़ेदार हमारा मीठा पूड़ा बना हुआ है। तो ये है हमारी एक देसी मिठाई जिसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं। कैसी लगी आज की हमारी आपको meethe pude ki recipe हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर लें। देखिए जाली कितनी बढ़िया आई हुई है इसके अंदर, मतलब हमारे एकदम परफेक्ट पूड़े बने हुए हैं। सॉफ्ट भी देखिए कितने बने हैं ये, इनको घर के बुज़ुर्ग भी आसानी से खा सकते हैं, बच्चों के भी ये पसंदीदा होते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मैं मिलूँगी आप सभी से एक और नई मज़ेदार सी recipe के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।